हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा UP DELED यानी कि BTC 4th semester की जो परीक्षाएं हैं वो आगामी दो, तीन और चार फरवरी को पीएनपी की तरफ से कंडक्ट कराई जानी है, जिसको लेकर परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय उत्तर प्रदेश प्रयागराज की तरफ से आपकी जो EXAM CENTER LIST है वो ऑफिशियली रिलीज़ कर दी गई है। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि इस पीडीएफ फाइल को आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा आपको किस टाइप से चेक करना है कि हमारे ज़िले में कौन कौन से कॉलेजेस को EXAM CENTER बनाया गया है। सो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कर दीजिए और यदि आप इस वीडियो फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। वीडियो में आगे मैं आपको बताने वाला हूं कि इस वीडियो फाइल को आपको किस टाइप से डाउनलोड करना है। ये पूरा नोटिस आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे जो कि पीएनपी प्रयागराज की तरफ से ऑफिशियली जारी किया गया है। आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे आज दिनांक अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस का ये ऑफिशियल नोटिस है जो आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे। इसमें उत्तर प्रदेश के कुछ ही डिस्ट्रिक्ट्स में EXAM CENTER बनाए गए हैं, लगभग इकतीस डिस्ट्रिक्ट्स में EXAM CENTER बनाए गए हैं। आप देख सकते होंगे प्रेषक जो है वो सचिव जी हैं, परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज जी की तरफ से ये आज अट्ठाईस जनवरी को ऑफिशियल जो नोटिस है ये जारी किया गया। आप देख सकते होंगे दो हज़ार तेरह बैच, ठीक है, चौदह, पंद्रह, सत्रह और अठारह बैच के जो चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षाएं हैं वो दो फरवरी से लेकर चार फरवरी के बीच में कंडक्ट कराई जानी है, तो आपको पता ही होगा। इसके साथ साथ आपके जो यहाँ पर प्रवेश पत्र हैं उसकी डेट भी आपको एक बार दिखा देते हैं कि आपके जो प्रवेश पत्र हैं वो कब आपको मिलने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को फटाफट शेयर कर दीजिए और आगे अभी मैं आपको बताने वाला हूं कि इस वीडियो फाइल को आपको कहां से डाउनलोड करना है। तो वीडियो को बिल्कुल कंप्लीट देखिए ताकि आपको ये पता चल सके कि वीडियो फाइल आपको कहां से मिलेगी। आप देख लीजिए आपके जो प्रवेश पत्र हैं वो आप देख लीजिए इकतीस दिसंबर, जी हाँ दोस्तों पता होगा इकतीस दिसंबर को सी टेट का एग्जाम है, उसी दिन शाम को आपके जो प्रवेश पत्र हैं वो आपके कॉलेजेस की लॉगिन आईडी पर उपलब्ध करा दिए जाएंगे। उसके बाद आप एक फरवरी से अपने जो एडमिट कार्ड हैं वो कॉलेजेस से रिसीव कर सकते हैं, कॉलेज में पहुंचकर अपना एडमिट कार्ड ले सकेंगे। चलिए अब के बार नीचे आपको दिखा देते हैं आपकी EXAM CENTER LIST। आप देख सकते होंगे ये आपको सबसे पहले चेक कर लेना है। यहाँ पर ये आपका डिस्ट्रिक्ट नेम दिया हुआ है, ठीक है, ये डिस्ट्रिक्ट नेम दिया हुआ है, इस डिस्ट्रिक्ट में इस कॉलेजेस को EXAM CENTER बनाया गया, ठीक है, ये आप देख लीजिए इस कॉलेजेस को EXAM CENTER बनाया गया, इन इन कॉलेजेस को EXAM CENTER बनाया गया। और इस बार सभी डिस्ट्रिक्ट्स में EXAM CENTER नहीं बनाए गए। जी हाँ दोस्तों, ऑल डिस्ट्रिक्ट्स में EXAM CENTER नहीं बनाए गए, बल्कि केवल और केवल यदि हम आपको यहाँ पर दिखाएं तो अभी आगे हम आपको दिखाने वाले हैं कि किन किन डिस्ट्रिक्ट्स में EXAM CENTER बनाए गए और कौन कौन से ज़िलों को दूसरे ज़िले में अटैच किया गया, यानी कि कौन से ज़िले के स्टूडेंट्स किस ज़िले में एग्जाम देने जाएंगे। आप देख सकते होंगे बरेली डिस्ट्रिक्ट्स में तीन EXAM CENTER बनाए गए हैं, C S inter college, station road, Faridpur, Bareilly, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते होंगे दूसरा EXAM CENTER भी सी एस इंटर कॉलेज में ही बनाया गया है।
उसके बाद जो बरेली में थर्ड एग्जामिनेशन सेंटर है वो है Shyam Sundar Kanya inter college main road Faridpur Bareilly. तो इस टाइप से आप देख सकते होंगे बरेली में तीन एग्जाम सेंटर यहाँ पर बनाए गए हैं ये, ठीक है, आप देख सकते होंगे। इसी तरह से नीचे सभी डिस्ट्रिक्ट्स का दिया हुआ है। चलिए अब आपको बताते हैं कि इस पीडीएफ फाइल को आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दी गई है। जी हाँ दोस्तों, टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दी गई है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, ठीक है, वहाँ पर आपको ये पीडीएफ फाइल मिल जाएगी, ठीक, वहाँ से आप इस पीडीएफ फाइल को आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। यदि कोई कन्फ्यूज़न है, ठीक है, कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। इसके साथ अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन-कौन से ज़िले के स्टूडेंट्स को दूसरे ज़िले में अटैच किया गया है। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे परीक्षा केंद्र जनपद जो आवंटन है वो कुछ इस टाइप से किया गया है। आप देख पा रहे होंगे ये जो यहाँ पर नेम देख रहे हैं आप, डिस्ट्रिक्ट नेम, ठीक है, बरेली, मुरादाबाद, बिजनौर, कानपुर नगर, कन्नौज, इन जिलों में एग्जाम सेंटर बनाए गए हैं, ठीक है। कौन कौन से जिलों के बनाए गए हैं वो आप देख लीजिए। आगरा और मथुरा जिले के जो एग्जाम सेंटर यानी कि जो स्टूडेंट्स हैं वो आगरा जिले में यहाँ पर एग्जाम देंगे। इसी तरह से इन दो जिलों के यानी कि फिरोजाबाद और मैनपुरी के जो स्टूडेंट्स हैं वो फिरोजाबाद में एग्जाम देंगे। इसी तरह से हम यदि बात करें बरेली ज़िले में कौन कौन से जिलों के स्टूडेंट्स के एग्जाम होंगे तो इसमें बरेली, शाहजहाँपुर, पीलीभीत और बदायूं, इन चार जिलों के स्टूडेंट्स के जो एग्ज़ाम है वो बरेली डिस्ट्रिक्ट्स में ही ये स्टूडेंट्स एग्ज़ाम देंगे। इस बार प्रत्येक ज़िले में एग्ज़ाम सेंटर नहीं बनाए गए, यानी कि अलग अलग ज़िलों में एग्ज़ाम सेंटर नहीं बनाए गए। इस बार कुछ ज़िलों को यहाँ पर एक ही ज़िले में कंडक्ट किए जाएंगे एग्ज़ाम। आप देख सकते होंगे जिस तरह से मुरादाबाद, रामपुर, जेपी नगर और अमरोहा के ये के जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर मुरादाबाद डिस्ट्रिक्ट्स में एग्ज़ाम देने वाले हैं। इसी तरह से आप आगे देख पा रहे होंगे, आगे ये डिस्ट्रिक्ट नेम दिए हुए हैं, जिस तरह से आपको देखने के लिए मिल रहा होगा कि प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद में तीन जिलों के स्टूडेंट्स एग्जाम देंगे, प्रयागराज, कौशाम्बी और फतेहपुर। इस तरह से आप देख लीजिए, आप अपना डिस्ट्रिक्ट इस लाइन में देखना है, उसके सामने यहाँ पर देख लेना कि आपके ज़िले के एग्जाम किस ज़िले में होने वाले हैं। ये जो लिस्ट है आपको, ये भी आपको टेलीग्राम ग्रुप पर उपलब्ध करा दी गई। टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कीजिए, वहाँ से इस लिस्ट को भी आसानी से चेक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। इसी तरह से लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहेगा। Thank you so much for watching this video.